In a similar way, I feel I'm losing my conscience. Traveling for days without my knowledge of provenance.
तो दोस्तों जैसे कि आपने प्रोमो में देखा, हमने मंगवाया है एलिका का 3 बर्नर वाला cooktop, ठीक है। आ, तो बहुत ही रिसर्च के बाद ये मंगवाया है। तो चलिए इसकी unboxing करते हैं और इसका आपको मैं review दिखाता हूँ और यूसेज कैसा है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए फटाफट इस बॉक्स को पहले मैं खोल देता हूँ। उससे पहले मैं आपको प्राइस दिखाना चाहूंगा। ये मुझे 3000 में पड़ा, लेकिन इस बॉक्स के ऊपर प्राइस जो है वो कुछ अलग है। अब दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर प्राइस जो लिखी है छह हजार चार सौ नब्बे रुपये लिखी है। और दोस्तों कंपैरिजन मैंने, मैंने इस ब्रांड को क्यों चुना उसका मैं आपको रीज़न बताना चाहूँगा कि इसको सिलेक्ट करने के पीछे रेटिंग्स है 11,000 लोगों ने खरीदा था और 4.7 rating which is exceptional good. तो किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने से पहले आपको ये जरूर देखना है कि कितने लोगों ने खरीदा है और कितना उसका रेटिंग है। तो चलिए फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं। तो दोस्तों बस अनबॉक्स करके तैयार है, कुछ उसका सपोर्ट ऐसा निकला और बहुत अच्छे से पैकिंग है, बहुत अच्छे से रखा गया ऐसा लग रहा है। क्लिपिंग वगैरह लगाई गई थी, अनबॉक्स करके अब रेडी है। दिखने में तो बहुत ही खूबसूरत और अच्छा लग रहा है। इसको खरीदने की दूसरी एक वजह बताना चाहूंगा, इसकी जो चौड़ाई है वो 70 सेंटीमीटर से भी ज्यादा है, ठीक है। तो मैं एग्जैक्ट आपको इसकी चौड़ाई बताता हूं कि कितने सेंटीमीटर की है, तो आपको पता चले खरीदने समय। आ, आपको मैं गाइडेंस भी बताऊंगा कि कोई चीज़ खरीदने से पहले कैसे आप उसको कंपैरिजन कर सकते हैं साइज वगैरह को अपने घर के एग्जिस्टिंग जो प्रोडक्ट है उसके साथ। तो दोस्तों unboxing करके ये रेडी है, आप देख सकते हैं। इसमें ये एक वारंटी बुक आ रही है और एक ये इंस्टॉलेशन गाइड आपको बुक आ रही है, दोनों डॉक्यूमेंटेशन है। और ये Toughened Glass है, प्लस दोस्तों बहुत ही अच्छी क्वालिटी लग रही है। 70 सेंटीमीटर की इसकी विड्थ है और 13 सेंटीमीटर का दोस्तों इसका जो चौड़ाई है। और एक बात अच्छी है कि इंस्टॉलेशन और कोई भी डिटेल के लिए यहाँ नंबर दिए हैं, वहां पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, प्लस वेबसाइट दी है, प्लस इनकी गूगल प्ले पर दोस्तों एप्लीकेशन भी अवेलेबल है। Toughened Glass वहां लिखा हुआ है कि यहाँ पे Toughened Glass का सिंबल है। और दोस्तों हम देख लेते हैं, हम यहाँ नॉब सारे कौन से हैं। Press knob and turn anti clockwise, anti clockwise, ठीक है। ये एंटी क्लॉकवाइज होता है, ये क्लॉकवाइज होता है, क्लॉक जैसे घूमती है, ये एंटी क्लॉकवाइज। तो बटन वगैरह दोस्तों मुझे काफी अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं, स्प्रिंग दिया हुआ है। ये बता दूं दोस्तों ऑटोमेटिक वेरिएंट नहीं है, अगर ऑटोमेटिक वेरिएंट लेने जाएंगे तो छह हजार रुपए के आसपास ये आपको पड़ने वाला है, ठीक है। दोस्तों इसकी डिजाइन मुझे स्लिक, बहुत अच्छी स्लिक लगी और स्लिम लगी। हालांकि 70 सेंटीमीटर फिर भी थोड़ा मुझे यहाँ पे डिस्टेंस जो है वो थोड़ा कम लग रहा है, क्योंकि मेरे घर पे जो है बटरफ्लाई कंपनी की कंपनी का है, जो इससे बड़ा है, शायद वो 76 सेंटीमीटर होगा, तो उसमें थोड़ा डिस्टेंस जो है वो थोड़ा ज़्यादा है। फिर भी हमने कंपेयर टू पिजियन और दूसरी कंपनी प्रेस्टीज कंपनी से कंपेयर किया तो इसकी जो विड्थ है वो ज़्यादा है और अच्छी ज़्यादा मुझे इसकी विड्थ लगी और रेटिंग्स भी इसके अच्छे हैं, इसलिए ही यही प्रोडक्ट को हमने सिलेक्ट किया।
हिला क्यों देते हो?
तो चलिए दोस्तों इसका इंस्टॉलेशन थोड़ा करने की ट्राई करते हैं। तो ये निकालेंगे, यहाँ पे ये नॉब दिया गया है आपको, ये ब्रास का बताया गया है कि ब्रास दिया हुआ है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी लग रही है, लेकिन इसका लॉन्ग टर्म review भी आपको इसी चैनल पे जल्दी देखने को मिल सकता है। और दोस्तों इजी टू क्लीन होता है, ये जो Toughened Glass होता है इसकी वजह से इजी टू क्लीन, इनको साफ करना बहुत ईजी हो जाता है। और ईजीली आप ये थोड़ी इसकी क्वालिटी भी काफ़ी हैवी और अच्छी लग रही है। प्लस दोस्तों यहाँ पे एक और रिंग है, अगर सफाई करनी है तो आप ये निकाल के ये रिंग से सफाई कर सकते हो और यहाँ से आपका जो भी पानी है वो नीचे चला जाएगा अगर सफाई करनी है तो। प्योर Stainless Steel बताया गया है। तो इस तरह की एक ट्रे भी दी गई है जो इसकी खूबसूरती बढ़ाती बढ़ाती है। इसी तरह से चलिए सारे नॉब को हम अनइंस्टॉल करके, मतलब के निकाल के सभी को हम इसी तरह से इंस्टॉल करके आपको पूरा दिखाते हैं। ये दोस्तों अब आपको दिखा देता हूं कि किस तरह से आपके बर्तन रहेंगे। दोस्तों ये सेवन प्लस लीटर का बर्तन है, ठीक है, ये सुपर बिग पे पड़ा है, सुपर बिग ये आपकी नॉब है। इसके बाद की नॉब जो है ये बिग है, इस पे पाँच लीटर का पड़ा है और वो, वो तीन लीटर का पड़ा है। मतलब आराम से तकरीबन तीन इंच का डिफरेंस दोनों ही बर्नर के बीच में रहेगा और आराम से आपके इतने बर्तन रह सकते हैं एक साथ, ठीक है। हाँ, बट एडवाइजेबल है कि एट अ टाइम हम दो यूज़ करते हैं या इतना सारा तो कभी कभार ही जब बहुत सारे मेहमान होते हैं तभी यूज़ होते हैं, तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैंने आपको प्रैक्टिकल यूज़ भी इसका दिखा दिया है। तो अब दोस्तों नॉब की क्वालिटी मैं आपको कहूँ तो बहुत अच्छी है, बहुत ही सही है। प्लस दोस्तों आ, हमारे पास जो है वो आ, मैंने जैसे आपको बताया gas stove जो है वो चालू कंपनी का है, तो ये आप देख सकते हैं इनकी क्वालिटी जो है वो अलग ही है। नीचे भी आपको हर चीज़ बताई गई है कि ग्लास एलपीजी सिलेंडर का है या पूरा फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से है। और दोस्तों ये ग्लास टॉप को आपको यूज़ करने के लिए एक चीज़ भी खास कर ध्यान रखनी है कि बहुत गर्म चीज़ अगर हो जाती है तो उनको तुरंत ही सादे कपड़े से साफ कर दीजिए, गर्म के ऊपर बहुत ठंडा पानी या ऐसा कुछ ना डाले, ठीक है, वरना ग्लास जो होता है वो ब्रेक हो सकता है। हमने दोस्तों तीन साल से जो जो बिना कंपनी का यूज़ कर रहे हैं वो ऑटोमेटिक है, वो हमें तीन हज़ार में पड़ा था, लेकिन तीन साल से वो बिल्कुल ही सही तरीके से चल रहा है और कोई प्रॉब्लम नहीं दी। एक आध छोटी मोटी सर्विस करवानी पड़ी थी, वो बात अलग है।
दोस्तों आ जाते हैं वर्डिक्ट पे। पीछे की साइड भी दोस्तों आपको मॉडल नंबर वगैरह मिल जाएगा, आ, प्लस एक छोटा बर्नर है, दो बड़े बर्नर है, उसमें इनपुट आउटपुट कितना है वो सब बताया गया है। तो दोस्तों मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा, क्योंकि एक तो ये एलिका का प्रोडक्ट है, एलिका जो कि चिमनी बनाने में फेमस है और इसके प्रोडक्ट में कोई कमी हो नहीं सकती। तो पहले हम पिजियंस का लेने का सोच रहे थे, फिर हम प्रेस्टीज का सोच रहे थे और आखिर में हमने लिया एलिका, जो कि नज़र में आ गया और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ हैं इसके ऑनलाइन। तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं, आप एक बार ज़रूर कंपेयर करिए तीनों प्रोडक्ट को। और मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में, तब तक के लिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।